हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही झटपट से बनने वाली एक MIX VEG की RECIPE और ये बहुत ही ईजी तरीके से बनाएँगे और घर की वेजिटेबल जितनी भी होंगी हम उसी से बनाएँगे। मैंने कोई फालतू वेजिटेबल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करी। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैंने लिया यहाँ पे सरसों का तेल। मैं सब्जी सरसों के तेल में ही बनाता हूँ क्योंकि अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ वेजेस काट ली हैं। इसमें है गोभी, मटर, शिमला मिर्च और साथ में गाजर। मैंने ज़्यादा सब्जी नहीं ली, आपके पास और सब्जी हो तो आप ले सकते हैं उसमें। तो चलिए इसे अच्छे से पहले फ्राई करेंगे। ज़्यादा तेल का भी यूज़ नहीं करेंगे हम, थोड़े से तेल में ही इसे पहले अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से इसे फ्राई करना है ताकि ये क्रिस्पी और क्रंची हो जाए। इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है, स्लो पे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो चलिए फ्राई हो गई है तो इसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से इसे हम निकाल लेंगे सारी। तो यहाँ निकालने के बाद अब इसी तेल में हम थोड़ा सा और तेल बढ़ा लेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे हम थोड़ा सा हींग, साथ में अजवाइन, थोड़ा सा जीरा। यहाँ पे मैंने लिया है तेज़पत्ता और लाल मिर्च। तो यहाँ पे मैंने प्योरी बना के रखी थी चार टमाटर की और एक इंच अदरक लिया था, उसको अच्छे से प्योरी बना ली थी। तो चलिए अच्छे से मसाले को भून लेंगे, भूनना बहुत ज़रूरी है। इसमें डालेंगे टमाटो केचप, साथ ही में डालेंगे हम यहाँ पे थोड़ा सा मेयोनीज, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है इसके अंदर। तो चलिए स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो दोस्तों मैं ज़्यादा मसाले नहीं डाल रहा हूँ, बिल्कुल कम मसालों में बनाऊँगा और बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्जी। इसे भूनना बहुत ज़रूरी है, अगर आप इसे भूनेंगे नहीं तो इसमें कच्चेपन का टेस्ट रहता है। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से भून लेंगे जब तक इसका तेल नहीं छोड़ देता। तो इसे अच्छे से भून लेना है। तो चलिए तेल इसका जब छोड़ देगा तो इसके अंदर हम डालेंगे जो हमने फ्राई करके वेजेस रखी थी सारी। तो वेजिटेबल डालकर हम इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। तो दोस्तों ये बहुत ही जल्दी से बनती है और बहुत झटपट से बनती है और बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये। तो यहाँ पे अब हम डालेंगे कस्तूरी मेथी। तो बनकर तैयार हो गई हमारी बहुत ही टेस्टी सी MIX VEG. तो देखिए तेल हमारा इसने छोड़ दिया है, तो हमने हाई फ्लेम पे थोड़ी देर इसे पकाया था और कुछ टाइम हमने इसको ढककर पकाया था ताकि हमारी वेजेस सारी गल जाएं। तो लीजिए बनकर तैयार हो गई है बहुत ही टेस्टी सी MIX VEG की सब्जी। तो इस तरह से आप एक बार MIX VEG ज़रूर बनाइएगा। तो दोस्तों आप भी सब्जियों का इंतजार मत कीजिएगा, जितनी सब्जी मिले आपके फ्रिज में आप उससे MIX VEG बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है। ज़रूरी नहीं कि बहुत सारी सब्जी होनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।